Welcome lovers of mathematics. हमने लास्ट लेक्चर में transpose of matrix, symmetric matrix और स्क्यू सिमेट्रिक Matrix क्या होता है उसके बारे में पढ़ लिया था। आज हम जानेंगे कि Inverse of Matrix क्या होता है या फिर Inverse of Matrix क्या होता है या फिर किसी भी Matrix का हम इनवर्स करते हैं तो वो एक्चुअली में है क्या, वो चीज़ें हम जानेंगे। तो सबसे पहले आपको दिया हुआ है डेफिनेशन। तो हम सबसे पहले जानेंगे कि भाई इसकी डेफिनेशन क्या होती है। तो क्या होती है, for every non singular square matrix A, ठीक है, हर वो वर्ग आव्यूह ए के लिए है ना, वो कैसा होना चाहिए, नॉन सिंगुलर होना चाहिए। अब नॉन सिंगुलर क्या होता है वो हम डिटर्मिनेंट में देखेंगे कि जो डिटर्मिनेंट ऑफ ए होता है उस केस में, नॉन सिंगुलर केस में जीरो नहीं होता है, ठीक है। तो ये हम डिटर्मिनेंट चैप्टर में देखेंगे। तो नॉन सिंगुलर का मतलब होता है डिटर्मिनेंट ऑफ ए जीरो नहीं होना चाहिए। तो for every non singular square matrix A there always exist a unique matrix B, ठीक है। कोई भी स्क्वायर Matrix, कोई भी वर्ग आव्यूह ए है ना, उसके करस्पॉन्डिंग कोई ना कोई एक ऐसी वर्ग आव्यूह बी जरूर से जरूर एग्जिस्ट करेगी, जरूर से जरूर एग्जिस्ट करेगी जब ए बी बराबर बी ए होगा। याद करिएगा, जब मैं वर्ग आव्यूह के गुणनफल को पढ़ रहे थे तब मैंने कहा था कि जो ए बी है वो बी ए के बराबर नहीं हो सकता, लेकिन ये भी कहा था कि ऐसा हमेशा होगा, जरूरी नहीं है। तो ए बी जो है वो बी ए के बराबर कब होगा, तो देखिए तब होगा जब वो एक दूसरे के इनवर्स होंगे। जब क्या होंगे, वो एक दूसरे के इनवर्स होंगे। तो मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ, यदि कोई Matrix ए है, कोई इस वर्ग आव्यूह ए है, उसके करस्पॉन्डिंग एक ऐसी आव्यूह एग्जिस्ट कर रही है, है ना, कहीं ना कहीं है, जिस प्रकार से ए बी और बी ए के बराबर है, तो हम कह सकते हैं then A and B are multiplicative inverse of each other, है ना। उसे हम क्या कह सकते हैं कि वो दोनों जो है वो एक दूसरे के इनवर्स हैं, ठीक, multiplicative inverse of each other. अब इसे दर्शाया किस प्रकार जाता है, दर्शाते हैं हम इन इनवर्स को ए की पावर में लगा देते हैं इनवर्स। तो यहाँ पर यदि एक दूसरे के इनवर्स हैं ए और बी, तो ए इनवर्स बराबर बी लिख देंगे और बी इनवर्स बराबर हम ए लिख सकते हैं। तो ये आपके एनसीईआरटी में थ्योरम के रूप में दिया होगा I think, तो आप देख लीजिएगा, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर जो बताइए I N क्या है। I N देखिए, I N का मतलब है, I N यहाँ पे केवल एन दिया है तो ये दर्शा रहा है कि वो वर्ग आव्यूह है। तो मान के चलिए यदि यहाँ पे मैं I2 लिख दूँ, एन की जगह क्या रख दूँ 2, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा 1 0 0 1, ठीक है। केवल डायगोनल वाले एग्जिस्ट करेंगे, बाकी नहीं होंगे।
उसी प्रकार यहाँ पर देखिए, यदि मैं यहाँ पर I3 लिख दूंगा तो वो क्या हो जाएगा, 1 0 0 0 1 0 0 0 1। तो इस प्रकार यदि 3 है तो 3 बाई 3 की, यदि 2 है तो 2 बाई 2 की। तो क्या होता है Inverse of Matrix, वो आपको समझ में आ गया है। IN क्या था वो मैंने बता दिया, ठीक है। तो क्या होता है आपको याद रखना है। यहाँ पर हम एक और थ्योरम देखते हैं, एक और प्रॉपर्टी देखते हैं। उसमें क्या है कि दूसरी थ्योरम जानने से पहले यहाँ पर बताइए, यदि a बराबर a inverse बराबर b है, तो यदि मैं यहाँ पर b की जगह a inverse लिख दूँ तो क्या हो जाएगा, a into A inverse बराबर आइडेंटिटी Matrix, ये हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पर मैं इसको क्यों लिखा हूँ अभी आपको थोड़ा आगे समझ में आएगा। चलिए देखते हैं दूसरी थ्योरम क्या यहाँ पर कहती है, है ना। दूसरी प्रॉपर्टी या फिर दूसरी डेफिनेशन, प्रॉपर्टी बोलिए थ्योरम बोलिए, कोई थ्योरम के रूप में लिखता है, कोई प्रॉपर्टी के रूप में उसे मानता है। तो एक प्रकार का ज्ञान है, आप जिस प्रकार से उसको लेना चाहें ले सकते हैं। तो यहाँ पर इसको मैं लिखा रहने देता हूँ कुछ पल के लिए ताकि आपको दिखता रहे। तो दूसरी जो प्रॉपर्टी है या फिर थ्योरम है वो है कि ए बी का होल इनवर्स जो होता है वो B inverse into A inverse होता है। क्या कह रहा है कि दो आव्यूह है ए और बी, उन दोनों का गुणनफल किया मैंने, मल्टीप्लाई किया, फिर उसका मैंने इनवर्स ले लिया जो नई आव्यूह बनी। या फिर मैं क्या करूं कि पहले बी का इनवर्स ले लूं और ए का इनवर्स ले लूं, उन दोनों को मल्टीप्लाई कर दूं। तो यहाँ पर जब देख सकते हैं कि ए बी का इनवर्स है तो उल्टा हो गया है, पहले बी आ गया है फिर ए आ गया है। तो आपको ये वाली प्रॉपर्टी याद रखनी होगी। ट्रांसपोज ऑफ Matrix में हमने कुछ इस प्रकार की प्रॉपर्टियाँ पढ़ी थी, तो हमको ये कोई बहुत टफ चीज़ दिख नहीं रही है, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टी आपको याद रखनी है। काम क्या है एक्चुअली में, इसको हम करते हैं, चलो इसको प्रूफ, है ना। हमारा काम क्या है कि हमें इसे प्रूफ करना है। तो यहाँ पर देखिए प्रूफ करने के लिए क्या करेंगे, तो मैं अभी हमने देखा है कि जो ए बी बराबर होता है वो होता है I N, और ए इंटू ए इनवर्स बराबर होता है I N. तो हम मान लेते हैं कि जो ए की जगह मान लेते हैं ए बी, ए की जगह क्या मान लेते हैं, ए बी मान लेते हैं। तो बताइए यदि मैं ए की जगह ए बी लिखूंगा तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ A B into A B inverse बराबर I N, ऐसे लिख सकता हूँ। बताइए लिख सकता हूँ या नहीं लिख सकता हूँ? ठीक है, I think आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। ओके, अब हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए कि ए बी का इनवर्स बराबर बी इनवर्स ए इनवर्स चाहिए, मतलब हमें इसकी वैल्यू चाहिए। अब इसकी वैल्यू चाहिए मतलब हमें इसको हटाना है, इस वाले पार्ट को हटाना है। तो चलिए लिख देते हैं, हमने क्या माना है, ए की जगह मान लिया है ए बी, ठीक। तो वहाँ से उस हिसाब से क्या हो जाएगा, ये इस वाली प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करेंगे तो हो जाएगा ए बी इंटू ए बी का इनवर्स बराबर आइडेंटिटी Matrix, ठीक है। अब एक काम करते हैं, इसको हटाना है, इसको गायब करना है। तो गायब यदि हम करना चाहते हैं तो दोनों साइड क्या कर दीजिए, प्री मल्टीप्लाई कर दीजिए।
ए इनवर्स का, दोनों साइड ए इनवर्स का प्री मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या बनेगा, A inverse into A into B, A B का इनवर्स बराबर यहाँ पर A inverse into identity matrix. अब A inverse into identity matrix क्या होगा मुझे ये बताओ। आपने पढ़ा है ए इंटू इनवर्स होता है आइडेंटिटी Matrix, लेकिन आपने एक और प्रॉपर्टी, एक और क्या पढ़ा था, देखिए ए बी बराबर बी ए बराबर I N. तो बताइए बी की जगह यदि आप यहाँ पर ए इनवर्स रखते हैं तो ये क्या हो जाएगा, ए इनवर्स इंटू ए बराबर I N. इसका मतलब इसकी जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, I N into B, A B का इनवर्स बराबर ए इनवर्स इंटू I N. ठीक है, समझ में आ गया। अब आप काम करिए, देखिए किसी भी Matrix में आइडेंटिटी Matrix का मल्टीप्लाई करते हैं वो हूबहू वही आती है, ये हमने प्रॉपर्टी पढ़ ली है, तो मतलब यहाँ से आइडेंटिटी हट जाएगी। अब आप प्री मल्टीप्लाई करिए, प्री मल्टीप्लाई करिए, प्री मल्टीप्लाई का मतलब आगे मल्टीप्लाई करना है पूरी Matrix में बी इनवर्स का, तो बी इनवर्स का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा B inverse into B, A B का whole inverse, B inverse into A inverse. अब ये क्या हो जाएगा, ये कहलाएगा आइडेंटिटी Matrix. अब आइडेंटिटी Matrix का इसमें मल्टीप्लाई करोगे तो वो हूबहू वही आ जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया किस प्रकार प्रूफ किया जाता है। अब देखते हैं यहाँ पर एक एग्जाम्पल आपके जो NCERT में दिया हुआ है। चलिए यहाँ पर दिया हुआ है बाय यूजिंग एलिमेंट्री ऑपरेशन, है ना, एलिमेंट्री ऑपरेशन का इस्तेमाल करना है आपके boardexam में यदि आता है एलिमेंट्री ऑपरेशन, तो जो मैं भी तरीका बताने जा रहा हूँ उस तरीके से आपको इन्वर्स निकालना है। और एक और तरीका होता है जहाँ पर हम डिटर्मिनेंट का इस्तेमाल करते हैं, सारणिक का प्रयोग करते हैं अवयव के इन्वर्स को निकालने के लिए। लेकिन वो जो तरीका है वो हम अगले चैप्टर में देखेंगे, लेकिन यहाँ पर एलिमेंट्री ऑपरेशन जब कभी आएगा तो हम एलिमेंट्री ऑपरेशन का इस्तेमाल करेंगे। तो बोला कि फाइंड इन्वर्स ऑफ ए दिया है। अभी मैंने क्या बताया है आपको कि जो ए इंटू ए इन्वर्स होता है वो होता है आइडेंटिटी Matrix. ठीक है, ए इंटू ए इन्वर्स होता है आइडेंटिटी Matrix. आपको दिया क्या है, आपको दिया हुआ है 1 2 2 -1 ए इनवर्स बराबर 1 0 0 1, ये दिया हुआ है। आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है ए इनवर्स का मान क्या होगा, निकालना है कि नहीं निकालना है। तो क्या कर सकते हो, तो आपको पता है कि जो कोई भी आव्यूह है, मान के चलो ए, उसमें आइडेंटिटी Matrix का मैं मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या हो जाएगा, ए होता है, होता है कि नहीं होता है, ए होता है ना। ठीक है, इसका मतलब ये है कि ए इनवर्स है। यदि मैं किसी तरीके से इसको अपने जो हमने एलिमेंट्री ऑपरेशंस पढ़े हैं ऑपरेशन ऑफ Matrix वाले लेक्चर में, उसका उपयोग करके इसको मैं आइडेंटिटी Matrix बना लूँ, है ना, तो मुझे इस साइड जो वैल्यू मिलेगी वो इनवर्स के बराबर होगी, होगी कि नहीं होगी। तो हमको पता है कि जो ए इंटू आइडेंटिटी Matrix होता है बराबर होता है ए। ठीक है, ये आपने ज़रूर से ज़रूर पढ़ा होगा। ओके, तो आप क्या कर सकते हैं यहाँ पर, अच्छा, तो मैं यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ, इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ। ओके, ये आपके सामने हो जाएगा A into identity matrix 1 0 0 1। ठीक, अच्छा यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ए Matrix, वो क्या है आपके सामने 1 2 2 1। ओके, अब आपको क्या बनाना है, आपको बनाना है कि ये ए इनवर्स के बराबर हो जाए, सही है कि नहीं? अभी मैंने यही बताया ना, क्या पढ़ा है हमने, हमने पढ़ा है कि जो ए इंटू इनवर्स होता है आइडेंटिटी Matrix, तो हमको ये ए पता है। अब यदि हम इसको बना लें ए इनवर्स और इसको बना लें आइडेंटिटी Matrix, तो ये जो Matrix बन के आएगी वो अपने सामने ए इनवर्स होगी। तो यहाँ पर हम इस्तेमाल करेंगे एलिमेंट्री ऑपरेशंस का। इसको बनाना है आपको आइडेंटिटी Matrix, और करस्पॉन्डिंग ये जो भी बन के आएगी, जो जो ऑपरेशन यूज़ करोगे उस हिसाब से जो भी बन के आएगी आपके सामने वो क्या कहलाएगी, आपके सामने identity matrix, sorry inverse of matrix A कहलाएगी। ठीक है, तो पहला ऑपरेशन जो मैं यहाँ पे इस्तेमाल करूँगा, पहले आप सोचिए कि आपको क्या यूज़ करना है। यहाँ पे जो मैं पहला ऑपरेशन यूज़ करूँगा, देखिए क्या कर रहा हूँ मैं, C2 is equals to C2, ये कॉलम 2 है, ठीक है, माइनस 2 इंटू कॉलम 1। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इन दोनों टर्म को जीरो बना लेता हूँ, क्योंकि आइडेंटिटी Matrix में दोनों टर्म क्या होते हैं, जीरो होते हैं। सबसे पहले मैं इस टर्म को जीरो बनाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे मैं ऑपरेशन लगाऊंगा तो क्या होगा बताइए, 1 एंड 2, ठीक है, इसमें 2 का मल्टीप्लाई करिए, कॉलम 2 कॉलम 2 2 इंटू 2 इंटू C1, तो इसका मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा 2 इंटू 2 इंटू 1, मतलब ये जीरो हो गया, सही है। यहाँ पर देखिए कॉलम 2 है, ठीक है, तो कॉलम 2 में क्या दिया हुआ है यहाँ पर -1, ठीक है, -2 इंटू कॉलम 1 में क्या दिया है, 2 दिया हुआ है, तो ये क्या बन जाएगा -5 is equals to A into, same operation यहाँ पे भी लगाइए, तो कॉलम 2 में क्या है आपके सामने 0 1 0, कॉलम 2, ठीक है, 0 माइनस 2 इंटू 1, तो यहाँ पे क्या बनेगा, ये -2 बन जाएगा। ठीक, इसी प्रकार यहाँ पर देखिए 2 इंटू 1 माइनस, यहाँ सॉरी कॉलम 2 में क्या दिया 1 माइनस 2 इंटू 0, यहाँ पर हो जाएगा ये 1। ठीक, इसको थोड़ा पास पास लिख देते हैं, 0 माइनस 2 1, ठीक है, यहाँ तक आ गया। अब हम बनाते हैं इसको 0। इसको कैसे 0 बनाओगे, जल्दी सोचो, जल्दी सोचो फास्ट, ठीक है। इसको 0 बनाओ या फिर इसको 1 बनाओ, दोनों में से कोई पहला कर सकते हो। तो यहाँ पर हम एक पहला काम करते हैं, इसको 1 बनाते हैं क्योंकि हमें आइडेंटिटी Matrix बनाना है, ठीक है। तो उसको 1 कैसे बनाओगे आप, ठीक है, जल्दी बताइए क्या कर सकते हैं आप, इसको कैसे 1 बना सकते हैं। बहुत सिंपल है, आपने सोच लिया होगा। कॉलम 2 को मैं रिप्लेस कर दूंगा -1/5 कॉलम 2 से, तो क्या हो जाएगा बताइए। कॉलम 2 में आपको क्या करना है, 1/5 का -1/5 का मल्टीप्लाई कर देना है, तो यहाँ के सामने क्या हो जाएगा 1 2 0, ठीक है, -1/5 को मल्टीप्लाई करेंगे तो 1, ठीक है, is equals to A.
ठीक है, is equals to ए। तो यहाँ पर भी बताइए सेम ऑपरेशन इस्तेमाल होगा, होगा कि नहीं होगा? यहाँ पर भी हम सेम ऑपरेशन का प्रयोग करेंगे। तो कॉलम 2 में यदि हम 1 upon -1/5 का डिवाइड करेंगे तो यहाँ से हो जाएगा 0, ये हो जाएगा आपके सामने 1 0, ये हो जाएगा आपके सामने 2/5, ये हो जाएगा -1/5। यहाँ तक समझ में आ जाएगा आप लोगों को, ठीक है। ये तो आपके सामने क्या क्या हो गया, हमने इसको 0 बना लिया, इसको 1 बना लिया। अब आपके सामने क्या बचा है, इस 2 को रिप्लेस करना है, ठीक है। इस 2 को कैसे रिप्लेस करोगे, जल्दी सोचो क्या ऑपरेशन इस्तेमाल कर सकते हो। तो देखिए मैं यहाँ पर सोचता हूँ कॉलम 1, ठीक है। तो यदि मान के चलो मैं यहाँ पर 1 माइनस 0 करूँगा तो 1 ही होगा, मेरे को कोई प्रॉब्लम होगी नहीं, ठीक है। यहाँ पे मान के चलो यहाँ पर मैं कॉलम 2 में 2 का मल्टीप्लाई कर दूँ तो 1 माइनस 2 इंटू 0 1 ही होगा। यहाँ पर 2 माइनस 1 इंटू 2 वो क्या हो जाएगा आपके सामने 0 हो जाएगा। तो ये वाला ऑपरेशन लगा सकते हैं। तो हम यहाँ पर क्या लगा सकते हैं, यहाँ पर हम लगा सकते हैं column 1 is equals to column 1 minus 2 into column 2। तो देखिए कॉलम 1 में ऑपरेशन लगाना है तो 1 माइनस 0 इंटू 2, ये क्या हो जाएगा 2 माइनस 1 इंटू 2, ये हो जाएगा 0, ये 1, ठीक, is equals to matrix A। यहाँ पर देखिए सेम ऑपरेशन ही होगा, 1 minus 2 into this 0 minus 2 into this, ठीक, ये एज it is हो जाएगा। ओके, अंतर समझ में आ गया। ये क्या हो जाएगा आपके सामने 2 माइनस 2 0 के बराबर होता है और 1 माइनस 0 1 के बराबर होता है, ठीक। तो ये अब देखिए, तो ये आपके सामने बन गई आइडेंटिटी Matrix. ये क्या दिया, ए इंटू समथिंग दिया है और सामने है आइडेंटिटी Matrix, जो समथिंग होगा वो आपके सामने ए इनवर्स कहलाएगा। तो इन एलिमेंट्री ऑपरेशन का इस्तेमाल करके इस प्रकार हम इनवर्स ऑफ Matrix निकाल सकते हैं। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आप कर लेंगे। इससे I think basically come question ही आएंगे। इनवर्स निकालने की बात होगी तो वो डिटर्मिनेंट का ही इस्तेमाल करता है। यहाँ पर मैंने इसलिए बता दिया कि आपके थोड़े बहुत सिलेबस में और एलिमेंट्री ऑपरेशन का कैसे इस्तेमाल करते हैं वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और एक उसको सब बताने का एक और मेरा मकसद था ये था कि जो ए इंटू ए इनवर्स होता है वो आइडेंटिटी Matrix होता है, आपको याद हो जाए क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा आपके सामने काम आने वाला है। Thank you lovers of mathematics. अब हम स्टार्ट करेंगे अपना अगला चैप्टर, वो है आपके सामने डिटर्मिनेंट। तो हमारे साथ बने रहें। I think ये वाला हिस्सा आपके सामने मिस हो रहा था तो आप इसे देख लीजिएगा, वीडियो में I think miss हो रहा था। तो हो गया ना, बहुत सिंपल चीज़ है ना। चलिए चल ठीक है।